नमस्कार साथियों, welcome to Apni University. दोस्तों, CET Graduation Level का आपका एग्ज़ाम हो चुका है, तो बहुत सारे स्टूडेंट का अच्छा ही हुआ होगा ये हम मान के चल रहे हैं। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं कि पेपर का लेवल थोड़ा हाई आया था, उस लेवल की हमने तैयारी नहीं की थी, या आउट ऑफ जो है जो वे हम तैयारी कर रहे थे उससे आउट ऑफ वे आया है पेपर। तो उनके लिए मैं एक छोटा सा वीडियो लेकर आया हूं कि अब CET Graduation Level के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं। 2023 आप सभी को पता है कि भर्तियों का बम्पर भर्तियों का वर्ष है, तो चुनावी वर्ष है, इसमें आप कहीं ना कहीं सेट हो सकते हैं। लेकिन थोड़ी सी आप संग्राम को जारी रखें, थोड़ी सी अलग हटकर थोड़ी सी तैयारी आप बेस लेवल पर करते रहें तो आसानी से आप सेलेक्ट हो सकते हैं। तो आइए हम बात करेंगे कि CET Graduation Level exam होने के बाद आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है, किन-किन चीज़ों पर आप फोकस कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखो, आप सभी को पता है कि ये जो ग्रेजुएशन लेवल का पेपर हो चुका है, तो कुछ स्टूडेंट बहुत अधिक कन्फ्यूजन में है कि इसकी भी कर लूँ, उसकी भी कर लूँ, इसमें भी लग जाऊँ, उसमें भी लग जाऊँ, तो बहुत अधिक कन्फ्यूजन में है। तो कन्फ्यूजन दूर करने के लिए मैं एक चीज़ बताता हूँ कि वो सबसे ज़रूरी है कि आप अपना बेस तैयार कर लीजिए, ठीक है। बेस का मतलब है कि क्योंकि एग्ज़ाम तो लगभग कोई छोड़ भी नहीं सकते, लगभग जो एग्ज़ाम है वो सारे ही देने हैं। हालांकि अगर थोड़ा सा बड़ा सोच रहे हैं, बड़ा एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें आपको केवल एक पर ही फोकस करना चाहिए। और साथ में अगर आपका बेस अच्छा है, अगर आपने बेस लेवल के जीके सारा तैयार कर लिया है, तो आप जो है आपको सारे एग्ज़ाम भी देने चाहिए, क्योंकि लगभग ऑलमोस्ट सब में लगभग सिलेबस समान होता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि सबसे पहले मैं बेस लेवल की अगर बात करूं कि बेस आपका तैयार कर लीजिए। अगर आप बेस ढंग से तैयार कर लेते हैं तो बहुत सारी वैकेंसी के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। बेस में देखो, कॉमन हिस्ट्री है, कॉमन आर्ट कल्चर है, कॉमन ज्योग्राफी है, कॉमन पॉलिटी है, कॉमन इकोनॉमी है, कॉमन करंट अफेयर है, जो कि सारे एग्जाम में राजस्थान का कोई एक ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें इसका बहुत बड़ा योगदान नहीं है, ठीक है। साथ में अगर इसमें देखें तो कॉमन अपना हिस्ट्री, ये करंट अफेयर और करंट अफेयर के बाद में जो है अपना साइंस हो गया, ठीक है, और हिंदी और इंग्लिश, ये दो सब्जेक्ट जो है ये भी अगर हम छोटे लेवल की बात करें या मीडियम लेवल की बात करें, आरएस तक भी जो है ये पूछा जाता है। और साइंस, बेसिक साइंस और थोड़ी सी मैथ और रीजनिंग, ठीक है, थोड़ी सी और मैथ और रीजनिंग, तो ऑलमोस्ट इसमें वैसे सारे सब्जेक्ट आ रहे हैं। लेकिन एक बेस लेवल अगर आपका इस पे बन गया है तो आप जो है सटीक, मतलब जब एग्जाम आए ना, कुछ ही दिनों में आप मैदान में उतरकर उसमें जंग जीत सकते हैं, ठीक है। ये बेस लेवल आप चाहे आपको छोटी-छोटी किताबें पढ़ने पड़े, चाहे एनसीईआरटी बुक्स पढ़नी पड़े, चाहे राजस्थान बोर्ड की बुक पढ़नी पड़े, उनसे आप ढंग से एक बार अच्छे से जो है बेस तैयार कर लो। जब बेस तैयार रहेगा तो आपको कॉन्फिडेंस रहेगा, आप किसी भी मैदान में उतर सकते हैं, ठीक है। कुछ ही समय तैयारी करके वापस आप रिवीजन करके अच्छे से मैदान में उतर सकते हैं। तो 2023 में अब जो है आप आफ्टर सीईटी क्या कर सकते हैं, एक ऑप्शन तो ये है कि जिनका सीईटी का पेपर बहुत अच्छा हुआ है, उनको कॉन्फिडेंस है, बहुत अच्छा हुआ है, तो वो जो जूनियर अकाउंटेंट, पटवारी, विमन सुपरवाइजर और भी जो भी है इसके अंतर्गत CET Graduation Level exam के अंतर्गत जो भी वैकेंसी है उसकी आप तैयारी में जुट जाइए। इसकी तैयारी में आपको लग जाना है, दिल से जी जान से लग जाना है। जल्द ही ये जो है मार्च में इसका रिजल्ट आके और ये आगे की प्रोसेस पूरी हो जाएगी, जारी हो जाएगी, आगे का शेड्यूल भी आ जाएगा।
अगर CET जैसे मान लो अधिकतर स्टूडेंट क्या है, जिनके सभी के क्या है, अधिकतर स्टूडेंट के ग्रेजुएशन है, तो कोई ना कोई स्टूडेंट एमए में है या पीजी कर रहा है या पीजी कर लिया है, तो उनके लिए तो ये जो सिस्टम है CET वाला अंडर ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन जस्ट हुई है, तो जिनका अच्छा एग्जाम हुआ वो तो सब इसमें लग जाइए। जिनकी एमए है उनके पास मैंने कहा कि इस 2023 में गोल्डन जो है चांस है कि आप साथ में क्या कर सकते हैं, नेट, सेट और जेआरएफ। जेआरएफ क्या है, एक प्रकार की स्कॉलरशिप है पीएचडी के लिए, ठीक है। अगर आप नेट क्लियर करके नेट में अच्छे रंग लेके आते हैं तो ये एक प्रकार की क्या है, स्कॉलरशिप है। घर बैठे आपको चालीस हज़ार पर मंथ, कितने, चालीस हज़ार पर मंथ घर बैठे पाँच साल तक आपको मिलते हैं। और इस भारत की सबसे highest degree, academic highest degree जो होती है वो पीएचडी की आपको मिलती है। चालीस हज़ार रुपये भी दे रहे हैं और पीएचडी करने का आपको सुनहरा मौका मिलता है। तो नेट और सेट का जो है शेड्यूल जारी हो चुका है, ठीक है। सेट जो है मार्च में होने वाला है, दो महीने का मैं तीन चार सब्जेक्ट में जल्द ही एक क्रेश कॉम्बो जो है आपके लिए एक बेच भी लेके आ रहा हूँ। शॉर्ट में दो महीने में बेच खत्म करके हम फटाफट जो है सेट को हम सेट के अकॉर्डिंग, सेट के लेवल के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे फास्ट चीज़ें पढ़ाएंगे। नेट का भी बेच जो है जून का एक नेट स्पेशल बेच भी शुरू करने जा रहा हूँ। तो ये जो नेट, सेट और जेआरएफ है, ठीक है, नेट की ढंग से तैयारी करेंगे उनकी जेआरएफ आसानी से हो जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं, मेरी गारंटी है। अगर आपने एमए में थोड़ा सा ढंग से पढ़ा है या ग्रेजुएशन या बेसिक आपका सब्जेक्ट ठीक है तो दो ढाई महीने में आप जेआरएफ आसानी से निकाल सकते हैं। पाँच साल आप जो है इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, चालीस हज़ार रुपये मिलेंगे और आपको जो है क्या होगा, आप आगे की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये स्कॉलरशिप चालीस हज़ार रुपये मिलती है, इसके ऊपर फोकस कर सकते हैं। काफ़ी लोगों का जो है इस बार अगर आप नेट, सेट और जेआरएफ कर लेते हैं तो साथ में 2023 में बहुत बड़ी बैंक, दो बहुत बड़ी वैकेंसी आ रही है, ठीक है। 2023 में बहुत बड़ी ऐतिहासिक वैकेंसी आ रही है, ना तो इससे पहले कभी आई थी ना आगे कभी आएगी। तो ये इस असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी को आप किस्मत आजमा सकते हैं और किस्मत आजमाते हैं मेहनत के साथ तो ज़रूर सिलेक्शन भी होता है, ठीक है। इसके साथ में ये पूरा होगा तो तेईस, दो हज़ार तेईस अक्टूबर नवंबर में जो है फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चरर की वैकेंसी आ सकती है। तो ये NET, SET, JRF, assistant professor, school lecturer के वे में चलते हैं तो आपका एक सब्जेक्ट पकड़ना है और बेसिक जीके पकड़ना है, तो इस वे में भी आप सुंदर, आप बहुत अच्छे से आगे बढ़ सकते हैं और सबसे टॉप नौकरी जो है आप प्राप्त कर सकते हैं एजुकेशन फील्ड में, उच्च शिक्षा विभाग में, ठीक है। इसके साथ में आप रीट तो एग्जाम दे ही रहे हैं, काफ़ी लोग रीट का एग्जाम दे ही रहे हैं, उनकी तैयारी भी हो चुकी है। इसके अलावा एसएससी, एसएससी का कैलेंडर जारी हो चुका है, जिनकी मैथ रीजनिंग और इंग्लिश ठीक है, मैथ रीजनिंग और इंग्लिश ठीक है, वो जो है एसएससी के मैदान में उतर सकते हैं। बहुत सारी वैकेंसियां हैं, पूरा एक साल का कैलेंडर एसएससी ने जारी कर दिया है, ये भी एक गोल्डन चांस है। साथ में अगर थोड़ा सा लंबा सोचते हैं, थोड़ा सा बड़ा सोचते हैं, तो यहाँ पे देखो आरएस, आरएस के साथ एसआई की वैकेंसी भी आएगी। आरएस और एसआई लगभग इस बार, इस बार दोनों वापस साथ में ही आएगी, ठीक है, क्योंकि दोनों के इंटरव्यू होने वाले हैं अभी। तो ये जो है मई जून तक ये दोनों वैकेंसी आने की संभावना है और मई में ईओ आरओ का पेपर है। तो ये आरएस, ईओ SI, ये सारी क्या है, सेम तैयारी है, सारी एग्जैक्ट सेम तैयारी है, नया कुछ नहीं पढ़ना है, केवल आर एस, एस I और ई ओ आर ओ का पूरा सिलेबस है। जो आर एस की तैयारी करता है वो ही ई ओ आर ओ बनेगा, वो ही एस I बनेगा, ठीक है। तो इस प्रकार ये जो आपके सामने बहुत सारे ऐसे विकल्प है, इन विकल्पों को आप चूज कर सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत लगेगी, थोड़ा सा आपको बड़ा सोचना पड़ेगा, थोड़ा अपना दिल को, अपने हौसले को बड़ा करना पड़ेगा। अगर आप ये कर लेते हैं तो इनमें से ये तीन चार वैकेंसियां हैं, इनमें से आप आसानी से सेलेक्ट हो सकते हैं। और सबसे बड़ा मैं तो गोल्डन चांस इसी को मान रहा हूं कि जिसने एमए कर रखी है वो नेट सेट देके असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकता है। और सेट का एग्जाम दो महीने बाद में, दो महीने में थोड़ा बहुत भी अगर सब्जेक्ट तैयार है तो हम इस पर जल्द ही सेट का दो तीन दिन में ही जो है हम एक आपके लिए शॉर्ट स्वीट बैच लॉन्च कर रहे हैं। उसमें आपको सेट के लेवल के according first paper second paper दोनों पढ़ाए जाएंगे और उस पर हम कोशिश करेंगे कि आपका क्या हो जाए, इस बार सेट हो जाए फर्स्ट टाइम में ही, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही। और फर्स्ट अटेम्प्ट में आप भी मेरी तरह असिस्टेंट प्रोफेसर बनो, यंगेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर आप बनो उस, उस शिक्षा विभाग में और आओ वहाँ पे अपना योगदान दो, ठीक है दोस्तों। तो ये सारे विकल्प आपके सामने हैं और इन पर आप अच्छा काम कर सकते हैं। CET के बाद में बैठना नहीं है, संग्राम को जारी रखना है, मेहनत जारी रखनी है, सोच को जारी रखना है, अपने जो है माइंड को खुला रखना है ताकि सारी चीज़ें एक्सेप्ट करके आगे आप वे फॉरवर्ड आप आगे बढ़ सको, ठीक है दोस्तों। तो लगा लगातार मेहनत को जारी रखिए और मेहनत करते रहिए, संघर्ष करते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं सेट और असिस्टेंट प्रोफेसर के नए नेट सेट असिस्टेंट प्रोफेसर के नए बैच में, उसमें हम बात करेंगे इस फील्ड में और आगे की, ठीक है। Thank you, good luck.